Hi guys, a very warm welcome to all of you. आज की वीडियो में आपके साथ मैं डिस्कशन करूंगा Yuval Noah Harari की लेटेस्ट बुक Nexus के बारे में। इस बुक का बहुत लंबे टाइम से वेट था मुझे और 10 सितंबर को ये बुक लॉन्च हुई है, टेंथ ऑफ सितंबर, और आते ही ये काफ़ी पॉपुलर हो गई है। So today is fifteenth of September. आज मैं इस बुक को लेके आपके सामने हूँ। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, ये बुक को मैं पार्ट्स में आपके साथ डिस्कशन करूंगा। एक ही वीडियो में इस बुक को हम पूरा डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि ये काफ़ी बड़ी बुक है। I think almost ये 400 पेजेस के अराउंड बुक है, तो एक वीडियो में इस बुक को कवर नहीं किया जा सकता। पहली चीज़ ये है। आज की वीडियो में डिस्कशन करूंगा मैं प्रोलॉग के बारे में। प्रोलॉग का मतलब होता है मेन बुक में जाने से पहले कि बुक में मेन कंटेंट क्या है, उससे पहले राइटर आपको एक झलक देता है, वो एक स्टेज सेट कर देता है कि आगे क्या होने वाला है। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आप रेस्टोरेंट में जाते हैं, आप जो अपना मेन मील ऑर्डर करते हैं उससे पहले एपिटाइज़र ऑर्डर करते हैं। एपिटाइज़र क्या होता है, जो मेन मील है उससे पहले वो आपके अंदर एक एपिटाइट डेवलप कर देता है, एक टेस्ट डेवलप कर देता है मेन मील के लिए। ऐसे ही प्रोलॉग होता है। ठीक है, तो प्रोलॉग से आपको मालूम पड़ जाएगा कि एग्जैक्टली ये जो किताब है वो किस चीज़ के ऊपर है, आप डिटेल में समझ जाएंगे। और मैं इसलिए डिस्कशन कर रहा हूँ क्योंकि प्रोलॉग पे ही काफ़ी बड़ा सेक्शन है, तो हम प्रोलॉग को स्किप नहीं कर सकते। अब है क्या, इसके लिए आपको एक स्टोरी समझनी पड़ेगी। हरारी एक स्टोरी का मेंशन करते हैं। एक होता है जादूगर, ठीक है, काफ़ी बड़ा जादूगर है, तो उसका एक स्टूडेंट होता है, अप्रेंटिस होता है। उस स्टूडेंट को जादू सिखा देता है और एक दिन वो उसको बोलता है कि वो झोपड़ी में रहता था, एक गांव में रहता है झोपड़ी में, तो उसको बोलता है अपने स्टूडेंट को कि मैं ज़रा काम से जा रहा हूँ, तुम पीछे से ये जो झोपड़ी है इसको साफ़ कर देना। साफ़ कैसे करोगे, पास में एक नदी है, वहाँ जाना, पानी लेके आना और इसको साफ़ कर देना, झाड़ू वगैरह लगा देना। तो वो बोलता है जो स्टूडेंट होता है कि हाँ मास्टर, आप टेंशन मत लीजिए, आप जाइए, मैं जब आप आएंगे तो ये पूरी आपको झोपड़ी साफ़ मिलेगी। अब होता क्या है, जब वो चला जाता है बड़ा जादूगर, तो स्टूडेंट जो होता है वो सोचता है कौन जाए यार, जाओ नदी से पानी लेके आओ। वो कहता है मैं अपने जादू का यूज़ करता हूँ। वो क्या करता है, अपनी जादुई ताकत से ना, वो झाड़ू होता है उसको ऐसा बना देता है कि झाड़ू ऑटोमेटिकली नदी तक जाता है और पानी लेके आ जाता है। तो झाड़ू में वो मैजिक कर देता है, उसका काम हो जाता है और आराम से बैठता है।
तो शुरू में तो सफाई हो जाती है, वो बड़ा खुश होता है कि मुझे मेहनत नहीं करनी पड़ी, लेकिन एक प्रॉब्लम आ जाती है। उसने मैजिक स्टार्ट तो कर दिया पर उस मैजिक को रोक नहीं पा रहा है। तो हो क्या रहा है, वो जो झाड़ू है वो ज़रूरत से ज़्यादा पानी ले आता है। तो जब ज़रूरत से ज़्यादा पानी ले आता है तो पूरे उस झोपड़ी में पानी पानी भर जाता है, बहुत पानी भर जाता है। इनफैक्ट पानी इतना हो जाता है कि वो बाहर निकल के पूरे गांव में फैलना स्टार्ट हो जाता है। ऐसा लगता है गांव में ही बाढ़ आ जाएगी। अब वो परेशान हो जाता है, बहुत बहुत परेशान होता है। वो कहता है अब क्या करूँ क्या करूँ। तो सोचता है जादू मुझे कैंसिल तो करना आता नहीं है, तो मैं काम करता हूँ, इस झाड़ू को कुल्हाड़ी से दो हिस्से में तोड़ देता हूँ तो ये रुक जाएगा। पर ऐसा होता नहीं है, इनफैक्ट उल्टा हो जाता है। जैसे ही वो कुल्हाड़ी से झाड़ू को दो हिस्सों में तोड़ता है, अब दो झाड़ू हो गए एक की जगह, तो पानी और जल्दी भर रहे हैं। वो बहुत परेशान होता है, बहुत तकलीफ में आ जाता है, बहुत डर जाता है, घबरा जाता है। थोड़ी देर बाद मास्टर पहुंचते हैं, तो मास्टर देखते हैं ये क्या हुआ। तो फिर वो पूरी कहानी बताता है और माफ़ी मांगता है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, अब कैसे भी करके आप इसको रोकिए। तो जो मास्टर जादूगर है, जो बड़ा जादूगर है, वो जानता था। फिर वो उसको जो मैजिक है उसको कैंसिल आउट करता है, तब वो झाड़ू जाके रुक जाता है। तो कहानी का कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि हम पावर तो ले लेते हैं, ह्यूमंस पावर तो अपने पास ले आते हैं, बट पावर को हम ठीक से यूज़ नहीं कर पाते। पावर को हम ठीक से यूज़ नहीं कर पाते। अब ऐसी ही जो पावर है एआई, इसके ऊपर ये पूरी इसमें किताब में बात करेंगे। तो ये इन्होंने एक, एक क्या है स्टेट सेट कर दी है, ये बताने के लिए कि जो पावर है, ठीक है, हम ले तो लेते हैं लेकिन हम उसको ठीक से यूज़ नहीं कर पाते, कंट्रोल नहीं कर पाते, और ये बड़ी दिक्कत हो जाती है। फिर वो पावर हमारे ही अगेंस्ट हो सकती है। अब फिर हरारी बताते हैं, अब ये मेन चीज़ है, इसको ध्यान से सुनिएगा क्योंकि पूरी कहानी इसी के राउंड घूमेगी, जो पूरी बुक है आपकी, जो उसका कंटेंट है उसी के राउंड घूमेगा। पावर आती कैसे है, पावर कैसे आती है? पावर तब आती है जब majority of majority of humans unite करते हैं, मेजॉरिटी ऑफ ह्यूमंस यूनाइट करते हैं तब पावर आती है, ऐसा नहीं आती। जो लीडर भी होता है किसी भी कंट्री का, जो सबसे पावरफुल इंसान होता है, उसके पास ही पावर कैसे है? क्योंकि जो मेजॉरिटी है उन्होंने उसको सेलेक्ट किया है। तो जो मेजॉरिटी है जब वो यूनाइट करती है तब पावर आती है। अब लेकिन मेजॉरिटी यूनाइट कैसे कर रही है? मेजॉरिटी यूनाइट कर रही है एक आइडिया पे, एक बिलीफ सिस्टम पे।
एक आइडिया पे, एक बिलीफ सिस्टम पे। और वो जो बिलीफ सिस्टम है वो, वो कैसे उनके बीच में उनको बाइंड करता है, वो बाइंड करता है इंफॉर्मेशन के बेसिस पे। तो जो मेजॉरिटी यूनाइट होती है वो एक इंफॉर्मेशन के बेसिस पे यूनाइट हो रही है, एक आइडिया के बेसिस पे यूनाइट हो रही है, एक बिलीफ सिस्टम के बेसिस पे यूनाइट हो रही है। तो जो इंफॉर्मेशन नेटवर्क है, इंफॉर्मेशन नेटवर्क वो मेजॉरिटी को यूनाइट करेगा, उससे पावर आएगी। इस पॉइंट को समझिए, क्योंकि पूरी जो किताब है उस बेस पे सेट है। अगर आप ये ठीक से नहीं समझेंगे तो आगे आपको तकलीफ होगी। पावर कैसे आती है? पावर आती है जब मेजॉरिटी यूनाइट करते हैं। मेजॉरिटी यूनाइट कैसे करते हैं? मेजॉरिटी ऑफ ह्यूमंस कैसे यूनाइट करते हैं? एक इंफॉर्मेशन नेटवर्क के थ्रू। एक जो आइडिया है, जो, जो एक इंफॉर्मेशन है वो सबके बीच में फैलती है, जो सबको बाइंड करके रखती है। तो इंफॉर्मेशन नेटवर्क है मेन चीज, समझ रहे हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब, अब ऐसा फिर माना जाता है, अब इसमें यहां से हमने समझ लिया कि इंफॉर्मेशन सब कुछ है, क्योंकि इंफॉर्मेशन ही मेजॉरिटी को यूनाइट करेगी, वही नेटवर्क में फैलेगी। इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन नेटवर्क में जाएगी, वो मेजॉरिटी को यूनाइट करेगी, मेजॉरिटी यूनाइट करेगी तो पावर आएगी। समझ गए? ऐसे लिंक है। अब जब बात इंफॉर्मेशन की आती है तो यहाँ पे हरारी कहते हैं एक व्यू है जो बहुत फेमस है, बहुत फेमस है, वो है naive view of information. Naive view of information. Naive का मतलब होता है बहुत सिंपल, ठीक है, काइंड ऑफ एक बहुत ही, आप समझ सकते हैं, एक बड़ा ही सीधा साधा सा, बड़ा ही सिंपल सा व्यू जिसमें कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। तो नाइव व्यू ऑफ इंफॉर्मेशन क्या है, हरारी कहते हैं, जो फेमस है बहुत, वो ये है कि जितनी हमारे पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा होगी, जितनी इंफॉर्मेशन ज़्यादा होगी उतना अच्छा होगा और उतना हम ट्रुथ के क्लोज पहुंच जाएंगे। एग्जाम्पल देते हैं वो, जैसे कि मान लीजिए एक डॉक्टर है, वो किसी पेशेंट को, पेशेंट की जांच कर रहे हैं जिसको कोई इन्फेक्शन है, ठीक है, मान लीजिए कोई वायरस है, वो फैल गया है। तो अब एक डॉक्टर अगर एक पेशेंट को देख के जो इन्फॉर्मेशन निकालेंगे वो उतनी एक्यूरेट नहीं होगी जितनी एक लाख डॉक्टर दस लाख पेशेंट्स को देख के इंफॉर्मेशन निकालेंगे। तो जो ज़्यादा बड़ी इंफॉर्मेशन है वो ज़्यादा एक्यूरेट होगी, वो ट्रुथ के ज़्यादा क्लोज होगी। तो ऐसा नाइव व्यू ऑफ इंफॉर्मेशन में माना गया है कि जितनी हमारे पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा होगी, जितनी ज़्यादा होगी उतना हम सच्चाई के क्लोज पहुंच जाएंगे, ट्रुथ के क्लोज पहुंचेंगे, ऐसा माना गया। और बहुत हद तक हरारी बताते हैं जो कंप्यूटर्स हैं, जो इंटरनेट है, उनका भी जो उसका बेस है वो यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेके आओ ताकि हम धीरे धीरे ट्रुथ के क्लोज पहुंच सकें।
अब लेकिन वो कहते हैं कि इंफॉर्मेशन में कभी-कभी दिक्कत भी आ सकती है। दिक्कत कैसे आ सकती है? अगर इंफॉर्मेशन ही गलत फैला दी जाए, इंफॉर्मेशन ही गलत फैला दी जाए। जैसे एग्जांपल देते हैं वो किताब में हिटलर का, 1933 में हिटलर पावर में था। हिटलर पावर में कैसे आया? क्योंकि उसने जो इंफॉर्मेशन थी वही गलत फैलाई हुई थी। वो प्रोपोगंडा करता था, बहुत सारी फेक इंफॉर्मेशन फैलाता था। इंफॉर्मेशन का एक तरीके से ये मिसयूज है, आप फेक इंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, आप प्रोपोगंडा कर रहे हैं। तो ये क्या हो गया, ये गलत यूज हो गया इंफॉर्मेशन का। पर ये माना जाता है, जो नाइव व्यू ऑफ इंफॉर्मेशन जो है वो ये मानते हैं कि इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, ये जो फेक इंफॉर्मेशन है और ये तरह की चीज़ें हैं, ये विद टाइम, विद टाइम जब ज़्यादा इंफॉर्मेशन आएगी, बड़ी इंफॉर्मेशन आएगी और राइट ऑर्गेनाइजेशंस के हाथ में होगी, ठीक है, बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के हाथ में होगी, तो ये वाली जो चीज़ें हैं ये विद टाइम लॉन्ग टर्म में हिस्ट्री में हट जाती हैं। भाई लॉन्ग टर्म में तो हिटलर पावर में नहीं रह पाया, वो पावर से हट गया। तो naive view, naive view of information में बात मानी जाती है कि कल को फेक इन्फॉर्मेशन फैल भी जाती है, कल को गलत इंसान अगर पावर में रहता भी है तो बहुत लॉन्ग टर्म में नहीं रह पाएगा वो, क्योंकि जो बड़ी वास्ट अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन है वो लॉन्ग टर्म में जीत जाएगी, लॉन्ग टर्म में ट्रुथ जीत जाएगा, क्योंकि जो बड़ी इंफॉर्मेशन है वो ट्रुथ के क्लोज है और लॉन्ग टर्म में ट्रुथ जीतेगा। तो ये फेक इन्फॉर्मेशन या हिटलर जैसा कोई इंसान अगर पावर में है तो ये लॉन्ग टर्म में ही हट जाएंगे। और अब तो उनका मानना है कि जिस तरह से ये जो कंप्यूटर्स का ज़माना है, उस टाइम तो खैर कंप्यूटर का ज़माना था नहीं हिटलर के टाइम पे, अब तो कंप्यूटर का ज़माना है, अब तो बहुत इत-, इतनी, इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है, तो अब तो ये चीज़ें हो ही नहीं सकती, बहुत मुश्किल है, क्योंकि ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है तो ज़्यादा ट्रुथ के हम क्लोज पहुंच रहे हैं। तो वो कहते हैं कि जो नाइव व्यू ऑफ इंफॉर्मेशन को मानने वाले हैं वो ही कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लाओ, ज़्यादा से ज़्यादा लाओ, हम धीरे धीरे ट्रुथ के क्लोज पहुंच ही जाएंगे। और जब हम ट्रुथ के क्लोज पहुंचेंगे तो चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी, ह्यूमैनिटी का बेटरमेंट होगा। पूरी की पूरी जो कंप्यूटर्स हैं, इंटरनेट है, एआई भी जो है वो इस पर कहीं ना कहीं बेस्ड है कि जितना ज़्यादा डेटा होगा, जितना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी, हम उतना करेक्ट डिसीजंस ले पाएंगे, उतना बेटर हम ट्रुथ के क्लोज होंगे, रियलिटी क्लोज पहुंचेंगे, ठीक है। लेकिन अब इसमें कॉन्ट्रडिक्शन है। कॉन्ट्रडिक्शन कैसे? जो इसके अगेंस्ट बोलने वाले हैं। एक और आइडियोलॉजी का व्यू है इंफॉर्मेशन पे जो बात करते हैं, एक तो हो गया नाइफ व्यू ऑफ इंफॉर्मेशन जो मैंने आपको बताया, एक है पॉपुलिस्ट व्यू। पॉपुलिस्ट व्यू, अब इसको समझिए पॉपुलिस्ट व्यू क्या है। वो कहते हैं, पॉपुलिस्ट क्या कहते हैं, पॉपुलिस्ट, पहले पॉपुलिस्ट व्यू को समझने पहले से पहले पॉपुलिस्ट को समझ लेना चाहिए कि जो पॉपुलिज्म है ये है क्या। पॉपुलिज्म समझेंगे तब आप पॉपुलिस्ट व्यू को समझ पाएंगे, ठीक है। तो पॉपुलिस्ट कहते हैं कि जो दुनिया है ये दो तरह के लोगों में डिवाइडेड है, एक तरफ तो कॉमन इंसान है और एक तरफ एलीट बैठे हैं। एक तरफ कॉमन मैन है और एक तरफ एलीट है। और जितनी भी चीज़ें हैं दुनिया में, चाहे स्कूल हो, चाहे यूनिवर्सिटी हो, चाहे साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशंस हो, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये एलिट चलाते हैं। एलिट अपने पास पावर रखते हैं और ये चाहते हैं कि पावर इनके पास रहे। तो इसके लिए ये जैसे चाहें मीडिया को, यूनिवर्सिटीज़ को, एजुकेशन को, हेल्थ केयर को, सबको मैनिपुलेट कर सकते हैं। ये पावर अपने पास रखेंगे एलिट। तो वो कहते हैं कि हम तो, हमारा इसमें ज़्यादा बिलीफ है ही नहीं। बहुत बार जो पॉपुलिस्ट व्यू रखने वाले हैं ये जब, क्योंकि एलिट से हमेशा इनका क्लैश रहता है, जब एलिट से क्लैश रहता है तो ये कहते हैं कि एलिट तो उनको कंट्रोल कर रहे हैं, एजुकेशन को, हेल्थ केयर को, मीडिया को, तो उसको बहुत बार इन इन चीज़ों से, ऑर्गेनाइजेशन से इनसे क्लैश में आ जाते हैं। वो बिलीव ही नहीं करते, वो साइंस की बहुत सारी चीज़ों में बिलीव ही नहीं करते। वो कहते हैं तो इनके लिए टूल्स हैं पावर में रहने के लिए, एलिट के लिए, हम नहीं बिलीव करते इनमें। तो ये मानते हैं कि इंफॉर्मेशन से ट्रुथ नहीं मिलता। अब आप समझिए, जो नाइव व्यू ऑफ इंफॉर्मेशन था उसमें वो मान रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आएगी, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आएगी, इससे हम सच्चाई के क्लोज पहुंचेंगे। लेकिन ये जो पॉपुलिस्ट व्यू वाले हैं वो कहते हैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन से आप ट्रुथ के पास नहीं पहुंचेंगे, ट्रुथ से किसी कोई मतलब ही नहीं है। समझ रहे हैं? ये जो पॉपुलिस्ट व्यू वाले हैं वो कहते हैं ट्रुथ से इंसान को मतलब ही नहीं है, ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेके जो एलिट लोग हैं वो आपके ऊपर पावर जमाएंगे, कॉमन मैन को कंट्रोल करेंगे। ट्रुथ वुथ भूल जाओ, ट्रुथ से किसी को मतलब नहीं है। गेम दुनिया में ट्रुथ की नहीं है। नाइव व्यू वाले कह रहे हैं ट्रुथ की गेम है, इंफॉर्मेशन ज़्यादा आएगी ट्रुथ आएगा। वो कहते हैं ट्रुथ की गेम ही नहीं है, गेम तो पावर की है। ज़्यादा इंफॉर्मेशन आएगी, ये ज़्यादा तरीके से आपको जो एलिट लोग हैं कंट्रोल करेंगे, क्योंकि पावर उसके पास होती है जिसके पास ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, और जिसके पास पावर आ गई वो इंफॉर्मेशन को मैनिपुलेट करेगा। इसीलिए ये जो पॉपुलिस्ट वाले हैं बहुत बार ये scientific organisations, universities, school, media, health care, इन पर बिलीव ही नहीं करते।
और इसमें इस चीज़ के ऊपर काफ़ी बोला है, एक जैसे हरारी ने नाम लिया है, इसमें एक एक philosopher, French philosopher Michel Foucault का, फोकाल्ट ने इस चीज़ के ऊपर काफ़ी बोला है कि जो पावर उसके पास आती है जिसके पास इंफॉर्मेशन रहती है, और जिसके पास पावर आ जाती है वो इन्फॉर्मेशन को मैनिपुलेट करता है पावर को मेंटेन करने के लिए। तो ये दो व्यू जो हैं इंफॉर्मेशन के, ये हरारी बात करते हैं प्रोलॉग में। पहला नाइव व्यू जो मैंने आपको बताया, दूसरा पॉपुलिस्ट व्यू। अब पॉपुलिस्ट व्यू में एक चीज़ और है कि हम सच के क्लोज कैसे पहुंचे, क्योंकि ये तो कहते हैं कि भाई जो गेम है वो सारी पावर की है, सच से मतलब ही नहीं है, इन लोगों को तो मतलब नहीं है, एलिट सच नहीं आप तक पहुंचने देगा कभी भी, ये डिस्टॉर्ट करेगा, ये मैनिपुलेट करेगा। तो जो कॉमन मैन है, क्योंकि पॉपुलिस्ट हमेशा ऐसा दिखाया गया कि कॉमन मैन के बड़े फेवर में रहते हैं, एलिट के अगेंस्ट है लेकिन कॉमन मैन के फेवर हैं। तो कॉमन मैन सवाल उठाता है कि मैं फिर कैसे सच तक पहुंचूं जब इन्फॉर्मेशन ही मुझ तक गलत आ रही है, मैनिपुलेटेड आ रही है, डिस्टॉर्टेड आ रही है, तो मैं सच तक कैसे जानूं? आप कह रहे हैं कि बिलीव ही ना करो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन को तो ये कंट्रोल कर रहे हैं, फिर मैं कैसे सच तक पहुंचूं, कॉमन मैन कैसे सच तक पहुंचेगा? तो पॉपुलिस्ट क्या बताते हैं, पॉपुलिस्ट सॉल्यूशन क्या देते हैं कॉमन मैन को, एक इंडिविजुअल को, कि आप अपनी रिसर्च खुद करो, अपनी रिसर्च खुद करो, आप बिलीव मत करो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन पे, क्रिटिकल थिंकिंग रखो, हर चीज़ पे डाउट करो, हर चीज़ पे डाउट करो। वो कहते हैं ये कोई एक ऑब्जेक्टिव ट्रुथ है ही नहीं, है ही नहीं एक, कोई भी एक ऑब्जेक्टिव ट्रुथ, सबके अपने अपने ट्रुथ है, आप अपनी रिसर्च खुद करो, ऐसे बिलीव मत करो, do your own research, be more critical, doubt everything, ये कहते हैं ये। अब लेकिन यार एक आम आदमी कितनी रिसर्च खुद से कर लेगा? आप खुद ही बैठे बैठे तो सब कुछ नहीं कर लेंगे, सारी फील्ड की रिसर्च तो कर नहीं लेगा एक आदमी। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है फिर, एक कॉमन मैन जिसकी लाइफ में इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, इतनी लाइबिलिटीज़ है, उसे घर भी चलाना है, उसे लाइफ भी देखनी है, वो कैसे सब कुछ कर लेगा? आप सोचें कि बायोलॉजी की फील्ड में भी सारी रिसर्च खुद कर ले, फिजिक्स में भी खुद रिसर्च कर ले, साइकोलॉजी में भी कर ले, कंप्यूटर साइंस में भी सारी रिसर्च खुद करने बैठ जाए, पॉसिबल नहीं है। तो फिर हम कैसे सच तक पहुंचेंगे? कहीं ना कहीं तो हम बिलीव करेंगे ना किसी ना किसी ऑर्गेनाइजेशन पे, जो भी एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है, किसी भी तो बिलीव करेंगे। अकेला एक आदमी थोड़ा ना सारी रिसर्च करने बैठ जाएगा, इतना टाइम नहीं है आदमी के पास और इतनी एक्सपर्टीज भी नहीं है। अब सवाल ये उठा, फिर पॉपुलिस्ट कहते हैं उनको कि अगर आप खुद से रिसर्च नहीं कर सकते, पहले तो आप खुद से रिसर्च कर लीजिए, क्रिटिकल रहिए, हर चीज़ पर डाउट करिए, लेकिन अगर नहीं कर सकते, अगर पॉसिबल नहीं है, तो एक काम करिए, एक और सॉल्यूशन है, आप डिवाइन पे बिलीव रखिए, आप डिवाइन पे बिलीव रखिए, चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। तो बात करते हैं faith in higher power, faith in divine, कहते हैं आप फिर छोड़ दीजिए ऐसे सर्च करना इंफॉर्मेशन को, और ऐसे अगर आप नहीं कर सकते अपनी रिसर्च तो आप डिवाइन पे बिलीव रखिए।
क्योंकि डिवाइन ही एब्सोल्यूट ट्रूथ है। तो ये पॉपुलिस्ट इस तरह की पॉपुलिस्ट की ऐसी ओपिनियन है, उनकी आइडियोलॉजी है, ठीक है। अब हरारी यहाँ पे कहते हैं कि दिक्कत है। अब वो दिक्कत की बात कैसे करते हैं? वो कहते हैं जो एआई है, एआई जो है वो दोनों ही व्यू, ये जो नाइव व्यू था इंफॉर्मेशन का और ये जो पॉपुलिस्ट व्यू है, ठीक है, इन दोनों से एक तरीके से आप समझिए थोड़ा आगे है, इन दोनों से ही थोड़ा सा, इनके दोनों के ग्रैस्प के ग्रैस्प से थोड़ा सा बियॉन्ड है वो। कैसे? कि सिर्फ इंफॉर्मेशन, सिर्फ इंफॉर्मेशन अगर हम देते जाएं एआई को और हम सोचें कि सिर्फ हम उससे ट्रुथ पे पहुंच जाएंगे, इस पे भी वो क्वेश्चन मार्क उठाएंगे, उठाते हैं हरारी, आगे हम बात करेंगे आगे के चैप्टर्स में। और वो कहते हैं सिर्फ, जैसे तो पॉसिबल ही नहीं है कि एक आदमी सारी रिसर्च खुद खुद से कर ले, और हम अगर सब कुछ अगर हम डिवाइन पे ही के ही भरोसे छोड़ दें तो एआई से हमें दिक्कत हो सकती है, तकलीफ हो सकती है, क्योंकि एआई एक डबल एजेड स्वॉर्ड की तरह है। अगर ध्यान नहीं रखा गया तो पाओ, तो जैसे पहले कहानी बताया था स्टार्टिंग में आपको, वो एक ऐसी पावर है कि उससे नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि ह्यूमंस पावर ले तो लेते हैं पर कंट्रोल नहीं कर पाते, वो एआई के केस में हो सकता है। तो हम सिर्फ डिवाइन के भरोसे नहीं रह सकते, और ना ही हम सिर्फ इसमें बिलीव कर सकते हैं नाइव व्यू में कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बस इन्फॉर्मेशन डालते जाएंगे, इन्फॉर्मेशन डालते जाएंगे, इससे हमें ट्रुथ विजडम ये सब मिल जाएगा। वो कहते हैं ये भी ठीक नहीं है। तो हरारी कहते हैं, अब जिसके बेसिस पर आगे पूरी कहानी चलेगी, वो कहते हैं एक तरफ इंफॉर्मेशन है, एक तरफ पावर है, क्योंकि एक तरफ इंफॉर्मेशन है, एक तरफ पावर है, और बीच में होप है। इधर इंफॉर्मेशन है, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन, इधर पावर है, क्योंकि पावर आ रही है इंसान के पास, एआई हमें बहुत पावरफुल पावरफुल बनाता जा रहा है। तो इंफॉर्मेशन और पावर का एक बैलेंस होगा, इसके जो बीच का एरिया है यहाँ पे इंसान होप ढूंढ सकता है, अभी हमारे पास टाइम है। लेकिन ऐसा हो सकता है अगर हमने राइट टाइम पे स्टेप नहीं लिया तो हमारे पास ये जो ग्रेस का भी पीरियड है जहाँ पे भी हम एआई को कंट्रोल कर सकते हैं, वो फिर हमारे कंट्रोल के बाहर निकल जाएगा एआई, फिर तकलीफ बहुत बड़ी हो जाएगी, जैसे कहानी में हुई थी स्टार्टिंग में बताया था मैंने आपको। तो ये वाला जो होप कैसे आएगी, इंफॉर्मेशन और पावर के बीच में जो होप है, कैसे हम अब आगे हम चले, कैसे हम कैसे हम डिसीजंस लें ताकि हम एआई हमारे कंट्रोल में रहे, एआई हमें कंट्रोल ना करे, इसके ऊपर अब ये आगे जाएंगे। पर इस चीज़ को ध्यान रखिए, आगे बढ़ने से पहले वो कहते हैं हरारी, क्योंकि पूरी जो गेम है वो इन्फॉर्मेशन के राउंड ही घूम रही है। ये जो पूरी जो कंटेंट है, जो किताब है पूरी, वो इन्फॉर्मेशन के राउंड घूम रही है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन से ही पावर का लिंक है। अब वो सवाल उठाते हैं पहले चैप्टर में कि पहले ये तो जाने में इन्फॉर्मेशन है क्या, what is information, क्योंकि हमने ऐसा माना हुआ है अभी तक कि इन्फॉर्मेशन से ट्रुथ आता है, ट्रुथ से हमें विजडम और पावर मिलती है। हरारी ने एक, एक फ्लो चार्ट बनाया कि इन्फॉर्मेशन से ट्रुथ आया, सच्चाई मिली आपको, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन से ट्रुथ मिला आपको, उस ट्रुथ से आपके पास विजडम और पावर आती है। पर हरारी सवाल उठाते हैं कि अब पहले चैप्टर में आएंगे कि पहले तो जान लें इन्फॉर्मेशन है क्या, किसको आप इन्फॉर्मेशन कह रहे हैं, ठीक है। ये इनका पहला चैप्टर है। तो ये प्रोलॉग था, मैंने आपको काफ़ी डिटेल में बता दिया, काफ़ी डिटेल में लिखा है, जितना मैंने बताया उससे थ्री टाइम ज़्यादा है कंटेंट। तो अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे, ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तो फिर तो आदमी एक दिन में किताब ख़त्म कर लेता है, लेकिन आप आराम से पढ़ेंगे, तसल्ली से पढ़ेंगे, उसमें डेप्थ में जाएंगे तो उसमें काफ़ी कुछ मिलता है आपको, ठीक है। तो ये था प्रोलॉग जो मैंने आपसे डिस्कशन किया। जल्दी मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, आप इससे कुछ सीख रहे हैं, आपको कुछ वैल्यू का लगता है, तो इसको सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। Have a nice day, bye bye, take care, thank you.